नाउ शब्द उपलब्धियाँ, प्राप्तियाँ, दूरदर्शिता, भविष्य का आकलन करना यानी कि भविष्य के बारे में सोचना, प्रौद्योगिकी, तकनीक, पथ प्रदर्शक यानी कि मार्गदर्शक, गाइड करने वाला, अकस्मात, अचानक, तत्कालीन, उसी समय का, प्रतिष्ठित, प्रसिद्ध यानी कि सम्मानित, अनुमोदित करना, स्वीकृत करना, अनवरत, लगातार, उत्कृष्ट, श्रेष्ठ, अग्रसर, आगे जाने वाला और वास्तुकार, भवन या सेतु आदि का डिज़ाइन बनाने वाला। नीचे आपके पीडीएफ में आपको आपके जो प्रश्न हैं उनके उत्तर दिए जा रहे हैं, तो बच्चों आप उन्हें साफ साफ अपनी फेयर कॉपी में लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, बीसवीं सदी के आरंभ में किस विश्वविद्यालय को भौतिक विज्ञान क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ माना जाता था? तो वह था कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय। होमी जहांगीर बाबा का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो बच्चों देखते हैं मुंबई में। थर्ड, भारतीय विज्ञान संस्थान में भौतिक शास्त्र विभाग के प्रमुख कौन थे? तो कौन थे? Sir Raman. T I F R की इमारत का उद्घाटन नेहरू जी ने कब किया था? तो सन उन्नीस सौ बासठ में। क्वेश्चन नंबर थ्री में इन घटनाओं को क्रम में नहीं दिया गया है, आपको इन घटनाओं को क्रमबद्ध लिखना है। तो फर्स्ट जो घटना आएगी बेटा वो आपकी आएगी घटना जो फिफ्थ नंबर पर है। सेकंड घटना आपकी विज्ञान संस्थान में उन्होंने अध्यापन किया था। थर्ड घटना में आपका आएगा कि जब उन्होंने टी आई एफ आर की छोटी सी इमारत का इकाई का उद्घाटन किया था। फोर्थ में इमारत के उद्घाटन के बाद उन्होंने आधा हिस्सा किराए पर लिया और फिफ्थ में टी आई एफ आर का शिलान्यास 1954 में हुआ, यानी कि उन्नीस सौ चौवन में हुआ। भाषा बोध में क्वेश्चन नंबर वन कि इसमें की अथवा की, जब छोटी की का प्रयोग किया जाता है तो शुरू में किया जाता है जब हम किसी सेंटेंस को कहने जा रहे होते हैं या अपनी बात को किसी के सामने रखते हैं, और बड़ी यानी कि बड़ी की का प्रयोग तब होता है जब हमारा सेंटेंस कंप्लीट होने वाला होता है। तो देखिए पंद्रह वर्ष की आयु में ही अपने सेंटेंस कंप्लीट करने जा रहे हैं, बट लेकिन सेकंड सेंटेंस में उन्हें उन्हें चिंता थी कि कि हमारा सेंटेंस शुरू कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर आपको छोटी की और बड़ी की का प्रयोग करना है। क्वेश्चन नंबर टू में देखिए, अति उपसर्ग लगाकर अधिक, अत्यधिक, मन उपसर्ग है, रंजन आपका मूल शब्द है तो मनोरंजन, अव प्लस गुण अवगुण, दुस प्लस साहस दुस्साहस, इन प्रत्ययों का प्रयोग करके हमें शब्द बनाना है। इयत यानी कि असलियत, क्योंकि प्रत्यय अंत में प्रयोग होते हैं। आस, प्यास, पिटाई, आई यानी कि पिटाई, दार, देनदार। क्वेश्चन नंबर फोर, लोहा मानना। संसार के सभी लोग लक्ष्मीबाई का लोहा मानते हैं या संसार के सभी लोग डॉक्टर जहांगीर भाभा का लोहा मानते हैं, क्योंकि उन्होंने उन्होंने विज्ञान के क्षेत्र में बहुत तरक्की की, हमारे देश को उपलब्धियाँ कराई। एक और एक ग्यारह होना, एकता में शक्ति होना, परिवार में सबको मिलकर रहना चाहिए क्योंकि एक और एक ग्यारह होते हैं। Question number first, doctor Homi Jehangir Bhabha कौन थे? तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा भारत के एक महान वैज्ञानिक थे। ये आपके लिखित प्रश्न है। Question number two, doctor Bhabha वापस इंग्लैंड क्यों नहीं गए? तो डॉक्टर भाभा अपने देश में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में क्रांति लाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपने देश में रहकर ही देश सेवा करने का निश्चय किया और वापस इंग्लैंड नहीं गए। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारतीय विज्ञान संस्थान में भाभा ने क्या अनुसंधान कार्य किया? तो भारतीय विज्ञान संस्थान में डॉक्टर भाभा ने कॉस्मिक किरणों पर उत्कृष्ट अनुसंधान का कार्य किया। इसके साथ साथ डॉक्टर भाभा ने नाभिकीय विज्ञान के क्षेत्र में विशिष्ट अनुसंधान के लिए एक अलग संस्थान बनाने का विचार बनाया और सर दोराब जी टाटा ट्रस्ट से मदद मांगी। यह कदम संपूर्ण भारतवर्ष के लिए वैज्ञानिक चेतना और विकास का मोड़ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉक्टर भाभा ने टीआईएफआर की इमारत बनाने में किस प्रकार सहयोग किया? तो डॉक्टर भाभा ने टीआईएफआर की इमारत बनाने के लिए टाटा ट्रस्ट से पैंतालीस हज़ार रुपये, महाराष्ट्र सरकार से पच्चीस हज़ार रुपये तथा भारत सरकार द्वारा दस हज़ार रुपये प्रतिवर्ष की धनराशि निर्धारित की गई। इसके बाद डॉक्टर भाभा ने पेडर रोड पर कैनिलवर्थ की एक इमारत का आधा हिस्सा किराए पर लिया। यह इमारत उनकी चाची श्रीमती कुंवर पांड्या की थी। उस समय इस इमारत को किराए के रूप में हर महीने दो सौ रुपये देने पड़ते थे। उन दिनों यह संस्थान काफ़ी छोटा था, परंतु आज इसकी जगह बहुमंजिल इमारत ने ले ली है, जो अब मुख्यतः भाभा परमाणु के भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के अधिकारियों का निवास स्थान है। डॉक्टर भाभा के उत्कृष्ट कार्यों को किस प्रकार सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर भाभा के उत्कृष्ट कार्यों के सम्मान स्वरूप तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने परमाणु ऊर्जा संस्थान ट्रॉम्बे को डॉक्टर भाभा के नाम पर, यानी कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का नाम दिया। आज यह अनुसंधान केंद्र भारत का गौरव है और विश्व स्तर पर परमाणु ऊर्जा के विकास में पथ प्रदर्शक हो रहा है। डॉक्टर भाभा के उच्च विचार और मजबूत नींव के कारण ही उनके बाद भी देश में परमाणु ऊर्जा का कार्यक्रम अनवरत विकास के मार्ग पर अग्रसर है।
नाउ मौखिक प्रश्न। डॉक्टर होमी जहांगीर, बेटा आप बच्चों आपको मौखिक प्रश्न भी अपनी फेयर कॉपी में ही करने हैं। ये मत सोचिएगा कि ये मौखिक प्रश्न है, मौखिक प्रश्न भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं। डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा का क्या योगदान है? डॉक्टर भाभा का वैज्ञानिक क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान है। परमाणु ऊर्जा के विकास में उन्होंने जो भारत देश का गौरव बढ़ाया है, उसके लिए वे सदैव याद किए जाते रहेंगे। उनकी मजबूत नींव के कारण ही हमारा देश विकास विकास के पथ पर अग्रसर है। परमाणु ऊर्जा क्यों दुर्भाग्यपूर्ण मानी जाती है? तो द्वितीय विश्व युद्ध में जब हिरोशिमा और नागासाकी शहरों पर बम गिराया गया तो लोगों के मन में यह डर बैठ गया कि परमाणु बम और परमाणु ऊर्जा एक ही हैं, इसलिए परमाणु ऊर्जा को दुर्भाग्यपूर्ण माना जाता है। डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा का संक्षेप में जीवन परिचय दीजिए। तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा का जन्म मुंबई के एक संपन्न परिवार में यानी कि 30 अक्टूबर 1909 को हुआ था। उनके पिता जे एच भाभा मुंबई के एक प्रतिष्ठित बैरिस्टर थे। डॉक्टर भाभा बचपन से ही पढ़ाई में बहुत तेज़ थे और पंद्रह वर्ष की आयु में ही उन्होंने मुंबई में हाई स्कूल की परीक्षा सम्मानपूर्वक पास की और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय गए और वहाँ भी उन्होंने अपनी असाधारण प्रतिभा का परिचय दिया। तो बच्चों, ये आपके क्वेश्चन आंसर्स थे, आप इन्हें ध्यान से अपनी फेयर कॉपी में कीजिएगा। तो आज बस इतना ही। So thank you and have a nice day.